तो फ्रेंड्स, इस Egg rice की रेसिपी को अगर आप एक बार बनाकर ट्राई करेंगे तो Street food से Egg rice लाना भूल जाएँगे, क्योंकि ये इतना tasty बनता है कि आप इसे बार बार बनाना चाहेंगे। एक कप जीरा Rice को मैंने अच्छे से धोकर नमक के साथ उबलने के लिए रखा था। चावल भी ये देखिए अच्छे से पक चुके हैं। तो खिला खिला चावल बनाएँगे, नरम चावल नहीं बनाना है। सबसे पहले हम हरा मसाला बना लेते हैं। चार हरी मिर्चें, थोड़ा सा हरा धनिया, आठ से दस लहसुन की कलियाँ और दो इंच जितना अदरक का टुकड़ा मैंने लिया है। इसे दरदरा पीस कर रख लेते हैं और एक कढ़ाई गर्म करेंगे चौड़ी वाली। चावलों को जो है हमें अंडे और मसालों के साथ अच्छी तरह भुनना होता है लो फ्लेम पर, इसलिए चौड़ा वाला ही बर्तन लेंगे। यहाँ मैंने कढ़ाई में डाला है दो से ढाई चम्मच जितना तेल। तेल थोड़ा सा ज़्यादा ही डालेंगे। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। जब हम इसमें अंडे फोड़ कर डालेंगे तो अंडों को थोड़ा सा फ्राई होने में तेल लगेगा, इसलिए थोड़ा सा ज़्यादा ही तेल डालेंगे। देखिए छः सात हरी मिर्चों को मैंने बीच में कट करके नमक लगाया था। अब इसे थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं। तो इन्हें आप बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा, Egg rice के साथ ये बहुत ही अच्छे लगते हैं और Street food पर ये ज़रूर दिए जाते हैं। तो ये देखिए मिर्चें भी फ्राई हो चुके हैं, इन्हें निकाल लेते हैं। तो इसी तेल में अब डालेंगे दो छोटे दालचीनी के टुकड़े, सात से आठ काली मिर्च और दो तेज़ पत्ते। तेज़ पत्ते आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं। तो इन्हें हल्का सा भून लेते हैं कुछ सेकंड के लिए। अब दो मीडियम साइज़ के प्याज को हल्का सा मोटे साइज़ में रखेंगे और इसे भी डाल लेते हैं इसमें। तो प्याज को हमें ज़्यादा नरम नहीं करना है। प्याज में जो है थोड़ा सा क्रंचीपन होना चाहिए इसमें, इसीलिए इसे ज़्यादा नहीं पकाएँगे। और इसके बाद इसमें टमाटर डालते हैं। तो टमाटर एक मीडियम साइज़ का कट करके डालेंगे। तो ये देखिए बस इस तरह होना चाहिए प्याज। तो इस रेसिपी को बिना स्किप किए पूरा ज़रूर देखिएगा फ्रेंड्स, तभी आप street style का Egg rice बना पाएँगे। तो यहाँ पर टमाटर डाल लेते हैं। एक मीडियम साइज़ का टमाटर पका हुआ बारीक कट करके मैंने इसमें डाला है। अब टमाटर को जो है अच्छे से नरम कर लेते हैं इसमें।
वीडियो में आगे हम ऐसे मसाले डालेंगे जिससे ये Egg rice बहुत ही बढ़िया बनेगा। तो वीडियो को बिना स्किप किए ज़रूर देखिएगा।
तो देखिए टमाटर इसमें नरम हो चुके हैं। इसमें डालते हैं आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। और उसके बाद जो हमने मिक्सर जार में दरदरा पेस्ट बनाकर रखा था हरे मसाले का, उसे डाल लेते हैं। पहले मैं दो चम्मच इतना डाल रही हूँ, बाद में हम थोड़ा सा टेस्ट करेंगे और उसके बाद ज़रूरत पड़ी तो और इसमें हरा मसाला ऐड करेंगे। तो हरा मसाला डालने के बाद इसे अच्छी तरह नरम कर लेते हैं। तो गैस की फ्लेम मैंने लो टू मीडियम रखी है। फ्रेंड्स, आप मुझे Facebook और इंस्टाग्राम पर भी ज़रूर फॉलो कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो, तो इसमें मैंने डाला है एक छोटा चम्मच भुना हुआ ज़ीरा पाउडर और उसके बाद डालते हैं एक चम्मच भर के धनिया पाउडर।
धनिया पाउडर डाल लेने के बाद इसमें डालेंगे chicken mutton masala powder एक चम्मच। तो ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स, इसमें मैंने गरम मसाला नहीं डाला है, chicken mutton masala पाउडर डाला है। आप चाहे तो सिर्फ़ चिकन का या फिर मटन का पाउडर भी इसमें डाल सकते हैं। तो इन सारी चीज़ों को डाल लेने के बाद अच्छे से मिक्स करेंगे इसमें। अब इस स्टेज पर जो है मसाला भूनते समय गैस की फ्लेम बिल्कुल स्लो ही रखेंगे। अब जो हमने तेज़ पत्ते डाले थे इसमें उसे निकाल लेते हैं। अब गैस की लो फ्लेम पर ही एक से डेढ़ मिनट के लिए मसालों को अच्छी तरह भून लेंगे। ऐसा करने से Egg rice में बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। तो अभी इसमें और भी चीज़ें डलने बाकी हैं तो वीडियो को प्लीज़ बिना स्किप किए देखिएगा। तो देखिए मैंने यहाँ पर थोड़ा सा हरा मसाला और ऐड कर लिया है चख लेने के बाद। आप भी इसी तरह चख कर देखिए और फिर से इसमें अगर ज़रूरत पड़ी तो मसाला ऐड कर लीजिएगा। तो इसे भी थोड़ा सा गर्म होने देते हैं और उसके बाद डालते हैं नमक। तो चावल उबलते समय भी हमने नमक डाला है तो नमक आप अपने हिसाब से देखकर डालिएगा। अब इस Egg rice को और भी tasty बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे एक Veg Maggie cube. देखिए Veg Maggie cube ही डालिएगा, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा Egg rice में, आप इसे ज़रूर डालकर देखिएगा। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में चावल डाल रहे हैं तो दो भी मैगी क्यूब डाल सकते हैं। तो मैगी क्यूब को भी इसमें अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। तो मसाला देखते ही आपको पता चला होगा कि ये कितना tasty बना है इसका मसाला। तो देखिए बहुत ही बढ़िया कलर आया है इसमें और अच्छे से मैंने इसमें अब मैगी को भी मिक्स कर लिया है। तो चलिए अब इसमें हम डालते हैं अंडे, जो rice को Egg rice बनाएँगे। तो ये देखिए तीन अंडे डाले हैं मैंने, एक कप जितने चावलों में मैंने तीन अंडे डाले हैं। तो अच्छे से अंडों को भी इसमें डालकर मिक्स कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स अपने घर वालों को मेरे बताए हुए तरीके से एक बार Egg rice ज़रूर बनाकर खिलाइएगा, देखिए आपकी बहुत तारीफ़ होगी। तो अंडों को भी इसमें अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अभी भी मैंने गैस की फ्लेम स्लो ही रखी है। तो ये देखिए अच्छे से मसाले में मिक्स करेंगे अंडों को। तो देखिए दो मिनट में अंडे अब अच्छी तरह मसाले के साथ पक चुके।
चावलों को जो है पका लेने के बाद इन्हें थोड़ा सा ढक्कन निकाल कर ठंडे ज़रूर कर लीजिएगा। अगर ढककर रखेंगे तो चावल नरम हो जाएँगे, क्योंकि हमें चावल खिले खिले चाहिए।
तो ये देखिए चावल डाल लेते हैं आप। तो जितने चाहिए आप इसमें चावल डाल लीजिएगा। अगर आप ज़्यादा मसाला इसमें रखना चाहते हैं तो थोड़े से कम चावल डालिएगा या फिर आप सारे चावल डालकर इसमें मिक्स कर सकते हैं। इस स्टेज पे अगर आपको चावलों में थोड़ा सा तेल कम नज़र आए तो और थोड़ा तेल गरम करके ऊपर से डाल सकते हैं। अब देखिए ऊपर से थोड़ा सा और हम मसाला डालेंगे।
आधे चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा मैं Chaat masala पाउडर डाल रही हूँ, इसे आप ज़रूर डालिएगा। और आधा चम्मच फिर से हम भुना हुआ ज़ीरा पाउडर भी डालेंगे। तो आखिर में इन दो मसालों को आप ज़रूर डालिएगा। अब मसालों को डाल लेने के बाद अच्छे से एक बार मिक्स करेंगे और गैस की फ्लेम मीडियम करके अच्छी तरह चटकने तक चावलों को इसमें गर्म करेंगे। तो देखिए चावल भी अच्छी तरह गर्म हो चुके हैं। अब इसमें ऊपर से कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। तो आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया ये Egg rice बनकर तैयार है फ्रेंड्स। साथ ही में हम एक उबला हुआ अंडा कट करके आपको जैसे चाहिए कट कर लीजिएगा और ऊपर से गार्निश कर लीजिएगा। तली हुई हरी मिर्च, उबला हुआ अंडा और कुछ प्याज के टुकड़ों के साथ मैंने Egg rice को सर्व किया है। लाइक और कमेंट करने में बिल्कुल भी कंजूसी ना करिएगा फ्रेंड्स। और चलिए मिलते हैं ऐसे ही चटपटे और मज़ेदार रेसिपी के साथ अगले वीडियो में। अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.